Hello everyone, welcome to my channel. और आज हम फिर से लेकर के आए हैं आप लोग के एक नए वीडियो के साथ। तो आज के आज का जो हमारा वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, मुद्रा और साख। ठीक है बच्चों, आप बहुत ही मन ला के पढ़िए, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत ही जल्द आ गया है, आप लोग का सिलेबस भी निकल चुका है, एग्जाम डेट भी निकल चुका है। तो मुझे मेरे कहने का मतलब ये कि आप बहुत ही आप मन ला के पढ़ो, ठीक है, और हमारे चैनल पे बने रहो ताकि मैं आपको social science से रिलेटेड सारे वीडियो में देता रहूँगा। तो चलिए देखते हैं आज का आपके लिए क्या कोई खास चीज़ होने वाला है। तो बच्चों आपके लिए बहुत ही आज खास चीज़ होने वाला है, वो है क्या? तो भैया मुद्रा और साख। क्या है? मुद्रा और साख का एक बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन, जिस क्वेश्चन का नाम है मुद्रा किस प्रकार आवश्यकताओं के दोहरे संयोग को सुलझाती है। सबसे पहले यहाँ क्वेश्चन को समझने की कोशिश जरूर कीजिएगा। समझने की कोशिश क्या करना बच्चों, मुद्रा का मतलब क्या होता है मैंने पहले ही बता चुका है, अब यहाँ पे क्वेश्चन मत पूछना। फिर भी अगर आप अपने चैनल पे नए आए हो और डायरेक्ट इस सवाल को पढ़ रहे हो तो इतना जान लो कि मुद्रा का मतलब होता है कि पैसे धन के उस रूप को कहते हैं जो जिससे हम किसी वस्तु को क्रय विक्रय करते हैं उसे मुद्रा कहते हैं। अब आती है बात कि भैया मुद्रा जो है ना ये किस प्रकार से हमारे जो सहायता करती है, मतलब आवश्यकताओं के दोहरे संयोग को सुलझाती है। अब आवश्यकताओं के दोहरे संयोग होते क्या है, अब इस चीज़ को आपको हम बता देते हैं। चलिए इस चीज़ को हम लिखे तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इस क्वेश्चन को याद करने के लिए आपको दो टर्म आपको समझना पड़ेगा। वो क्या क्या है सर, वो आपके लिए जो टर्म वन पहला आएगा वस्तु विनिमय प्रणाली। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको ये मिलेगा, ये टर्म यूज होने वाला है इस आंसर में। तो अगर आप ये नहीं जानते तो फिर आप बेकार हो जाएगा, आपको आंसर नहीं याद होगा। तो वस्तु का मतलब भैया पता है आपको वस्तु क्या होता है। अब बात आता है विनिमय प्रणाली क्या है, एक सिस्टम है। ठीक है, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होता है, विनिमय, विनिमय का मतलब होता है लेन देन, लेन देन। विनिमय का मतलब क्या होता है, लेन देन। और प्रणाली का मतलब सिस्टम, मतलब वस्तु का अदला बदली, हम वस्तु देंगे और हम वस्तु लेंगे, यही तो है वस्तु विनिमय प्रणाली। ठीक है, वस्तुओं का अदला बदली, वस्तुओं का अदला बदली ही वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाता है। जैसे हमारे पास टोपी है, मैंने आपको टोपी दे दिया और हमें जरूरत था जूता का, आपने हमें जूता दे दिया, हमने वस्तु का अदला बदली करके अपनी जरूरतों को पूरा किया, यही तो है वस्तु विनिमय प्रणाली। I hope समझ में आ गया होगा आपको छोटे से एग्जाम्पल के द्वारा। अब यहाँ दूसरा टर्म जो आता है वो क्या है सर, तो दूसरा टर्म जो आता है आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। देखिए आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, संयोग का मतलब भैया ऐसा होता नहीं लेकिन कभी कभार हो जाता है, उसको संयोग कहते हैं। और दोहरा का मतलब दोनों का होना चाहिए, ऐसा संयोग जो होता है ना, संयोग से दोनों का होना चाहिए। दोहरा का मतलब दोनों ओर से, दोनों पक्ष की ओर से। आवश्यकताओं का मतलब जरूरत, ठीक है। तो जब जरूरत जो होती है ना, जब दो लोगों की जरूरत जो होती है संयोग से पूरा हो जाती है तो उसे कहते हैं आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। ठीक है, जैसे पहले ऐसा होता था, ऐसा माना जाता है। देखिए पहले कैसा होता था सर? पहले ऐसा होता था सर, देखिए मैंने लिखा ए एक व्यक्ति है, बी एक व्यक्ति है। बेचारा इसके पास क्या है, तो इसके पास है, ये बेचारा मालिक है फैक्ट्री, जूता फैक्ट्री का मालिक है सर। किसका मालिक है? ओ नो, ये क्या मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। ए, ये है बी, ये है जूता फैक्ट्री का मालिक और ये है किसान। ये क्या है? किसान, जो गेहूं उगाता है, जो क्या उगाता है? गेहूं उगाता है। अब देखिए मैंने कहा जो ए जो है इसके पास फैक्ट्री है जूता का, बी जो है किसान है, गेहूं उगाने वाला किसान है। अब हुआ कुछ यूं, ये बेचारा जो जूता बनाने वाला आदमी है, फैक्ट्री वाला आदमी, इसको बहुत भूख लगी, इसे लगा यार क्यों ना हमें रोटी खाना पसंद बहुत ज़्यादा है, चावल मुझे उतना पसंद नहीं, या मुझे चावल ही पसंद है मान लीजिए, ठीक है, और गेहूँ चावल ये उत्पादन करता है। तो यार इसे खाने के लिए, जिंदा रहने के लिए कुछ ना कुछ अनाज तो खाना ही पड़ेगा। अब इसे गेहूँ का जरूरत पड़ गया बेचारा को, जूते वाला को, कि भैया हमें रोटी खाना है। अब ये जूता वाला क्या करेगा, जूता ले लेगा और घूमता फिरता चलेगा, जूता ले लो गेहूँ दे दो, जूता ले लो गेहूँ दे दो। क्या मजा बना रखा यार, गजब आदत है उसका, जूता ले लो गेहूँ दे दो, हर एक माल ऐसा बेच रहे हो ना रोड पर उतर करके, है ना। तो हुआ कुछ यूं ही, ये बेचारा जूता ले लो गेहूं दे दो करके घूम रहा है। दो तीन गांव गया, हर जगह घूमते घूमते बेचारा परेशान हो गया, लेकिन बेचारे को कोई भी ऐसा किसान नहीं मिला जो गेहूं दे रहा है। ऐसा नहीं कि उसको गेहूं वाला आदमी नहीं मिला, ऐसा नहीं कि गेहूं वाला किसान उसको नहीं मिला, मिला होगा ना, लेकिन उस किसान को बेचारे को जूते की जरूरत नहीं है, तो हम क्यों दें भैया गेहूं आपको। जरूरत तो दोनों को होना चाहिए। मान लीजिए आदमी तो बहुत मिलेगा आपको रोड पर, आदमी तो बहुत मिलेगा, किसान तो बहुत मिलेगा गांव में जो गेहूं का उत्पादन कर रहा है, लेकिन वो कहेगा भैया हमें जूता नहीं चाहिए, हमें जूता नहीं चाहिए, हमें तो चप्पल की ज़रूरत है, हैं, या तो हमें जूता चप्पल की ज़रूरत नहीं है, हमें तो कपड़ा की ज़रूरत है। तो आप क्या करेंगे, आपके पास तो जूता है, आपके पास तो क्या है जूता, तब तो आप फंस गए ना, तब तो आप फंस गए हैं। तो आप बोलिएगा सर कोई ऐसा किसान मिल जाता ना जिसको जूता ज़रूरत है यार, उसके पैरों में कांटा चुभ रहा है, पैरों में चलने दिक्कत हो रहा है, या उसको हीरो बन के घूमना है, कहीं पहुनागी जाना है, है ना, तो कहने का मतलब उसको जूता की ज़रूरत है। तब वो क्या करेगा, तब वो यही करेगा। अब संजोग से क्या हुआ ना, ये बेचारा रास्ते में वापस लौट रहा था, तब तक एक किसान मिल गया और उसने कहा यार क्या बेच रहे हो? उसने कहा मैं जूता भी दे रहा हूँ और इसके बदले मुझे गेहूँ की ज़रूरत चाहिए। बोला ठीक है भैया, हमें भी तो वही वही चीज़ चाहिए था। अरे भाई रे भाई, हम दो दिन से परेशान इस चीज़ को, तुम अभी मिला से कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत, बहुत बहुत धन्यवाद भैया, लीजिए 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 जूता ले लीजिए और हमें जल्दी से गेहूँ दीजिए फटाक से, है ना। तो इसने क्या किया, जूता दे दिया।
और गेहूं ले लिया। तो आपने देखा कितना परेशानी से मिला बेचारे को, है ना, मिला लेकिन बहुत परेशानी हुआ और ऐसा संजोग से हुआ, है ना, ऐसा नहीं कि ढूंढने से तुरंत मिल जाएगा, संजोग है भैया, मिल गया तो मिल गया, नहीं मिला तो नहीं मिला। और ये दोनों की जरूरत होना चाहिए, मतलब इसे जूता की जरूरत होनी चाहिए और आपको गेहूं की जरूरत होनी चाहिए, और दोनों चीज़ आप दोनों के पास होनी चाहिए, तभी ये संभव है। यही आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। तो ये पैसा जब आया तो इसको किस प्रकार से समस्या को दूर किया, आइए हम आपकी समस्या को दूर करते हैं, आपके सवालों को जवाब एकदम भयानक तरीके से देने वाला हूँ, तो एकदम हमारे चैनल पे बने रहिएगा दिल थाम के। तो देखिए लिखा है कि जब मुद्रा का प्रचलन नहीं था, मतलब जब मुद्रा नहीं बना था, जब मुद्रा नहीं चल रहा था, ठीक है, तब की बात हो रही है, ध्यान देना। तब व्यक्ति मुद्रा का प्रयोग किए बिना, तब व्यक्ति मुद्रा का प्रयोग नहीं करता था। हाँ तो स्वाभाविक सी बात है, मुद्रा का प्रयोग कहाँ से करेगा भैया, वस्तु विनिमय प्रणाली के द्वारा होता था। वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है मैंने बता दिया। विनिमय का मतलब लेन देन, प्रणाली का मतलब सिस्टम, प्रथा चल रहा है, लेन देन का प्रथम कौन सा लेन देन, तो भैया वस्तु का अदला बदली, एक वस्तु दो एक वस्तु पाओ, है ना, एक वस्तु दीजिए एक वस्तु पाइए, ठीक है, यही है वस्तु विनिमय प्रणाली। अब एग्जाम्पल के मैंने द्वारा जो आपको समझा रहा हूँ, एक जूता बनाने वाला एक बाजार में जूता बेचकर गेहूं खरीदना चाहे चाहता है, तो इसके लिए सबसे पहले वह जूता बेचेगा, पैसा पाएगा और उस पैसे से गेहूं आसानी से खरीद लेगा कोई भी दुकान में। बात तो सही भैया, लेकिन पैसा का चलन होगा तब तो ऐसा करेगा, अगर पैसा का प्रचलन नहीं होगा तब बहुत दिक्कत, बहुत परेशानी, बहुत प्रॉब्लम, ठीक है। तो जरा देखिए, तो मुद्रा यहाँ पर किस प्रकार से सहायता कर रही है, पैसा आपको किस प्रकार से मदद कर रही है। अरे भैया मान लीजिए आपको तैरना नहीं आता है और आप नदी में डूब जाइएगा, तब तो डूब के मरिएगा ना, तब तो आपके लिए क्या मदद करेगा, जो हवा भरा हुआ जो टायर रहेगा उसमें आप अगर उसको अगर उसके ऊपर आप चढ़ के तैरिएगा तब तो आप नहीं डूबिएगा, है ना। तो कहने का मतलब तैरने का आपको मदद कर रहा है ना, उसी प्रकार से मुद्रा आपको मदद कर रही है। किसमें, आदमी को कोई ढूंढने की जरूरत नहीं है, जरूरत है तो बस इसको बेचिए, पैसा पाइए और कुछ भी खरीद लीजिए। पैसा ही भैया, पैसा पैसा पैसा, ठीक है। आइए तो मैं एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाना चाहता हूँ। एक मुद्रा, एक सॉरी एक जूता निर्माता एक बाजार में जूता बेचकर अगर उसके अगर पैसा चल रहा है इस दुनिया में, अगर देश में पैसा चल रहा है, तब क्या होगा, तब पैसा कैसे मदद करेगा। तो जो जूता बनाने वाला व्यक्ति है ना, ढूंढने वाला नहीं है किसी को, अब बाजार जाएगा, जूता बेचेगा, पैसा लेगा और उस पैसे से आसानी से गेहूं खरीद लेगा। देखो तो कितना आसानी से सॉल्व हो गया। अब जरा सोचिए, जो मैं आपको प्रॉब्लम दे रहा हूँ कि जूता बनाने वाला अगर बिना मुद्रा का इस्तेमाल किए गेहूं खरीदना चाहता है, अगर पैसा नहीं चल रहा है तब उसे गेहूं खरीदना है, तब कितना मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, ये तो भगवान जाने। तो पहले उसे गेहूं उगाने वाले किसान को खोजना पड़ेगा जो गेहूं बेचना चाहता है। ऐसा नहीं कि गेहूं तो बहुत किसान उगा रहा है लेकिन वो बेचेगा नहीं, तो उसके पास जाने से क्या फ़ायदा। तो ऐसा किसान को ढूंढिए जो गेहूं बेचना चाहता है, और साथ ही साथ जूता खरीदना भी चाहता है। ऐसा नहीं कि गेहूं तो बेचना चाह रहा है लेकिन जूता नहीं, वो कपड़ा खरीदना चाह रहा है, तब तो आपके काम का नहीं हो किसान, है ना। मैचिंग करना चाहिए कि आप जो बेचना चाह रहे हैं वो लेना चाहता हो, ये चीज़ मिलना चाहिए संजोग से। तो वैसे किसान को ढूंढो जो गेहूं बेचना चाहता हो और जूता खरीदना चाहता हो, ठीक है। तो अर्थात दोनों पक्ष एक दूसरे से, दोनों पक्ष खरीदने वाला और बेचने वाला, दो पक्ष हैं यहाँ पर, दोनों पक्ष चीज़ें खरीदने और बेचने में सहमति रखते हैं, एग्रीमेंट करते हैं कि भैया हाँ हमें जूते की ज़रूरत है, हाँ भैया हमें गेहूं की ज़रूरत है, ये दोनों एग्री होते हैं, उसके बाद लेन देन करते हैं। तो इसे हम आवश्यकताओं का दोहरा संयोग कहते हैं, ठीक है। मतलब ऐसा संयोग से होता है, ठीक है। नहीं समझे कोई बात नहीं, एक बार ट्राई करते हैं फिर से समझाने का, ठीक है। तो समझिएगा आप लोग ध्यान से। मैंने कहा अगर पैसा रहेगा, ठीक है, अगर आपके पास पैसा है तो कोई भी चीज़ को आसानी से खरीद लेंगे। या ऐसे समझो आपके पास जूता है, आप इसे मार्केट में गए और इस देश में पैसे का प्रचलन हो रहा है, तब की बात कर रहा हूँ, तब आप जूते को बेचेंगे और क्या पाएंगे, मनी, पैसा, है ना। और इस पैसे से आप कहीं भी दुकान में जाके आप गेहूं खरीद लीजिएगा, मन चाहे कुछ भी खरीद लीजिएगा, बात खत्म हो गया। पैसा है तो समस्या सॉल्व हो गया। लेकिन जरा सोचो पैसा नहीं है तब, पैसा नहीं चल रहा है देश में, पैसा का प्रचलन, पैसा निकला ही नहीं यार, तब क्या होगा? तब हम क्या करेंगे, वस्तु का अदला बदली करेंगे। मतलब हम जूता देंगे, बोलेंगे भैया जूता ले लो, भैया हमारा गेहूं दे दो। लेकिन हम जिस किसान के पास जाएंगे जूता देने के लिए और गेहूं लेने के लिए, वो किसान के जरूरतें नहीं जूता की, तब क्या करेगा, तब तो दूसरा किसान को ढूंढना पड़ेगा। इस प्रकार से ना जाने आपको कितना किसान के पास जाना पड़ेगा, तब कोई संजोग से ऐसा किसान मिलेगा जो कहेगा हाँ हाँ हमारा जूता की जरूरत है, ठीक है। तो इस बात को जरा समझिए, उसी बात को मैं यहाँ लिख लिखा हूँ बेहतर ढंग से सजा करके। तो यहाँ से बात निकल के क्या आई, ठीक है, कि अगर यदि नहीं रहेगा तो, मुद्रा नहीं रहेगा तो हम गेहूं खरीदना चाहते हैं और हमारे पास जूता है, तो गेहूं उगाने वाले के पास, किसान के पास जाना होगा, उसको खोजना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा दिया बार के, है ना। और गेहूं बेचना चाहता है वैसे किसान को भी ढूंढना है जो गेहूं उगाता है और गेहूं बेचना चाहता हो और जूता खरीदना चाहता हो। तीन बात शर्त होनी चाहिए कि वो गेहूं बेचना चाहता हो और जूता खरीदना चाहता हो, ये दो शर्त होनी चाहिए। अर्थात बात यहाँ ये आई निकल करके, निष्कर्ष ये निकल के आई कि दोनों पक्ष एक दूसरे से, अर्थात खरीदने वाला और बेचने वाला, एक दूसरे से खरीदने और बेचने पर सहमति रखते हैं कि हाँ भैया हम लेंगे, हाँ आप दीजिएगा और ये लीजिएगा, ये दोनों एग्रीमेंट कर लिया, सहमति कर लिया। तो इसी को कहते हैं आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। ऐसा संयोग से मिलता है, इसलिए इसका नाम दिया गया दोहरा संयोग, आवश्यकता का दोहरा संयोग। I hope आपको ये बहुत ही बेहतर ढंग से सजा मतलब समझाया गया है, ठीक है। हमें नहीं लगता कि आपको, आपको यूट्यूब में कोई और इस, इस क्वेश्चन का जवाब ढूंढने की ज़रूरत है। आपको इतना बेहतर तरीके से समझाया गया है कि अगर आप इस वीडियो को अगर ध्यान से देखेंगे तो मैं वादा करता हूं कि इस क्वेश्चन को ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे इसका आंसर।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन इस बात का रखना ख्याल कि हमारे चैनल को करना अधिक से अधिक सब्सक्राइब, अधिक से अधिक शेयर, अधिक से अधिक लाइक और कमेंट जरूर कीजिए। मैं इस वीडियो में, हर वीडियो में इस बात को जरूर कहता हूँ, ये कहना हमारा फर्ज है भैया, क्यों नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं इतना मेहनत से वीडियो बनाता हूँ आपके लिए। इसके लिए तो मैं आप हमें पैसे देते नहीं हो, लेकिन अगर आप, अगर आप शेयर सब्सक्राइब नहीं करोगे, अगर उसमें भी कंजूसी करते हो, तो ये आपके लिए बहुत ही, अ, मतलब बुरा न्यूज़ है, क्योंकि धीरे धीरे ये हमारा चैनल बंद हो जाएगा और आपको तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि आपकी भलाई, आपको फ़ायदा उसी में होती है कि आपको फ्री फ्री में वीडियो, फ्री फ्री में एजुकेशन शिक्षा मिल जाती है। ये बहुत बड़ी बात है यूट्यूब का, ठीक है।